So hello everyone, my name is sohail mansuri and welcome to this channel. दोस्तों आज के इस छोटे से वीडियो में बात करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित रहने वाले हैं। जैसे कि आप सब लोग जानते हो कि कोरोना की जो तीसरी लहर है वो हमारे सामने आ चुकी है, आने वाली है, जो भी सिचुएशन बनने वाली है वो आपके सामने है। तो इस हाल में बच्चों के साथ में कई प्रॉब्लम्स आ रही है, कई परेशानी आ रही है कि बच्चे इस तरीके से परेशान हैं कि सर अगर लॉकडाउन लग जाता है उस केस में जो हमारी स्टडी है वो क्या रहेगी और क्या नहीं रहेगी। दोस्तों हम आपको बताने चाहते हैं कि ऑफलाइन सेंटर्स के अंदर जो हमारा ऑफलाइन सेंटर है उस ऑफलाइन सेंटर में हमने कंप्लीट सिलेबस करवा दिया है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का और बस हमारा रिवीजन चल रहा है वहाँ पे। लेकिन अगर मैं आप लोगों से एक बात ये कह दूँ कि अगर लॉकडाउन लग भी जाता है ना तो आप बिल्कुल परेशान मत होइए। जो हमारी, जो हमारा संस्थान है, जो हमारा सेंटर है, आप लोगों के लिए हमेशा साथ में खड़ा रहेगा। यूट्यूब के माध्यम से, हमारे एप्लीकेशन के माध्यम से हम आपको वीडियोस प्रोवाइड करवाते हैं और एकदम यूट्यूब पे तो फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोग पढ़ते हो और हमारा जो अराइज स्टडीज़ का जो एप्लीकेशन ऐप है, वो जो एप्लीकेशन है उस पर हम बहुत कम ही पैसों के अंदर आप लोगों की पूरी तैयारी हम करवा देते हैं। फिर भी हमारे से जो कंसेशन बनेगा हम वो पूरा कंसेशन करेंगे। तो आप लोग बिल्कुल परेशान मत होना कि सर लॉकडाउन लगने की स्थिति में सर हम क्या करें, क्या हमारा नुकसान हो जाएगा या हम परेशान हो जाएंगे। बिल्कुल आप फिक्र मत करिए, हम आपके साथ में हमेशा रहेंगे। तो दोस्तों मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि जो 12th board वाले बच्चे हैं जो अपनी पढ़ाई लगातार कर रहे हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि भाई राज जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड है उन्होंने ये कह दिया है कि 3 मार्च को एग्ज़ाम लगने वाली है। मतलब 3 मार्च से board exam start होने वाली है। इसमें कोई रोक टोक नहीं है। डिस्टेंसिंग से जिनके वैक्सीनेशन नहीं हुए हैं वो प्लीज़ अपने वैक्सीनेशन करवा लीजिए, क्योंकि जब एग्ज़ाम्स होने वाली तो वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट भी वो ज़रूर चेक करेंगे। तो अपन जो हमारी तैयारी चल रही थी अपने को उसी तैयारी को लगातार धीरे धीरे करना है और सेलेक्टिव चीज़ें पढ़नी है। ऐसी बातों को नहीं पढ़ना है कि जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा मतलब इम्पोर्टेंट नहीं हो। हमें उन्हीं बातों को ज़्यादा ध्यान में देना है जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो इन छोटी-छोटी बातों को आपको ध्यान में रखना है। और मैं दोस्तों कहना चाहता हूँ कि मेरे लाइक जो भी, जो भी प्रॉब्लम्स आपके सामने आ रही है केमिस्ट्री को लेके, तो आप बिना किसी झिझक के, बिना किसी परेशानी के, बिना किसी डरे हुए आप मेरे से डायरेक्ट भी कांटेक्ट कर सकते हो और आप यूट्यूब पे कमेंट भी आप लोग कर सकते हो कि सर ये प्रॉब्लम्स हमारे सामने आ रही है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को बातें समझ में आ रही होगी और वैसे आप सब लोग समझदार हैं कि किस तरीके से आपको पढ़ाई करनी है। दोस्तों लास्ट टाइम आ चुका है बोर्ड एग्जामिनेशन वालों का, तो आपको टाइम बिल्कुल भी ख़राब नहीं करना है, ठीक है ना। क्योंकि अगर अपन टाइम ख़राब करेंगे तो मान के चलो नुकसान अपना ही होने वाला है। तो जैसे भी आपकी तैयारी चल रही है उसी तैयारी को आप करते रहो और इतनी अच्छी मेहनत करो, खामोशी से मेहनत करो, दिन रात मेहनत ऐसी करो कि लास्ट टाइम के ऊपर जो आपकी ये मेहनत है ना, ये मेन एग्जाम में रंग लेकर आए।
जैसे भी डाउट्स आते हैं, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बात की जाए, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बात की जाए और फिजिकल केमिस्ट्री की बात की जाए, किसी भी प्रकार के डाउट अगर आपके सामने आते हैं तो बेझिझक आप हमसे कांटेक्ट करके यूट्यूब के माध्यम से, हमारे कॉन्टैक्ट नंबर आपके पास होंगे, उससे आप हमसे पूछ सकते हो। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर, फिजिकल केमिस्ट्री में जो भी चैप्टर आपके फिलहाल मेंशन है उन्हीं चैप्टर को आपको पढ़ना है। आपको पता होगा ना कि भाई कौन-कौन से चैप्टर are Rajasthan board ने हटा दिए गए हैं, कौन-कौन से चैप्टर जो है ना रखे गए हैं, तो उन्हीं चैप्टर को हमको पढ़ना है जो हमारे जो board exam में आने वाले हैं, और उन चैप्टर को बिल्कुल टच नहीं करना जो board exam में नहीं आने वाले हैं। तो आप सब लोग अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहे, जैसे भी सिचुएशंस बनेगी वो आपके सामने है। प्लीज़ घर से बाहर निकले तो अपनी सुरक्षा, अपने घर वालों की सुरक्षा आपके हाथ में है, तो आराम से बाहर निकले, अपना ध्यान रखिए। मैं अभी आपके सामने इस छोटी सी वीडियो के माध्यम से जो एक्सप्लेन किया हूँ वो अगर आपको समझ में आए तो अच्छी बात है, और अगर हमारे माध्यम से जो हम वीडियोस बनाते हैं अगर आपको पसंद आते हैं तो प्लीज़ जितना ज़्यादा हो सके आप हमें सपोर्ट कीजिए। Thank you so much, thanks for watching this video.